नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor O P Verma, Kalam academy Sikar YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन, हार्दिक स्वागत है। हमने पिछले क्लास के अंदर विभिन्न प्रकार के REET के पिछले पेपरों में आए हुए क्वेश्चंस पर संक्षिप्त में चर्चाएं की थी। कैसे कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए थे उन सभी का विश्लेषण किया था। उसी कड़ी में आगे फिर वही क्वेश्चंस लेकर आज उपस्थित हुआ हूँ। पिछली बार जो क्वेश्चंस पूछे गए थे उनमें ज़्यादातर पिछली क्लास में ऐसे क्वेश्चंस थे जो मानव शरीर के तंत्रों से संबंधित थे। आज उसी कड़ी में ऐसे प्रश्नों पर चर्चाएं करेंगे जो मानव स्वास्थ्य से संबंधित हैं या संतुलित भोजन, बैलेंस डाइट से संबंधित हैं, उन पर संक्षिप्त चर्चाएं करेंगे। जैसा कि पिछली बार आरटेट 2012 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था, वायरस जनित रोग कौन सा है? वायरस जनित रोग कौन सा है? वायरस एक सूक्ष्म जीव है जिसके बारे में सबसे पहले वैज्ञानिक इब्नोवस्की ने बताया था। जीवाणु जनित रोग हो सकते हैं। जीवाणु के बारे में सबसे पहले वैज्ञानिक ल्यूवेनहॉक के द्वारा बताया गया था। ये सूक्ष्म जीवों की वजह से होने वाले जो रोग होते हैं, अर्थात जो सूक्ष्म जीवों से होने वाली बीमारियां हैं, उनसे संबंधित प्रश्न है। ये प्रश्न करने से पहले हमें यह पता करना पड़ेगा, यह हमें जान लेना चाहिए कि रोग है क्या, रोग कौन-कौन से होते हैं, किस प्रकार के होते हैं, किस सूक्ष्म जीव की वजह से कौन सा रोग होता है, कौन सा जीवाणु से होता है, कौन सा वायरस से होता है, कौन सा प्रोटोजोआ की वजह से होता है। रोग का शाब्दिक अर्थ है कि शरीर के अंदर विभिन्न प्रकार के जो डब्ल्यू एच ओ ने परिभाषा दी उसमें चार फैक्टर्स बताए गए हैं। एक है शारीरिक कारक, शारीरिक, और दूसरा कारक है मानसिक, एक है सामाजिक, एक है आर्थिक। ये चार फैक्टर्स होते हैं और ये चारों फैक्टर्स यदि संतुलित अवस्था में होते हैं तब उसे स्वास्थ्य कहते हैं, हेल्थ कहते हैं। और यदि इन चार फैक्टर में से कोई भी एक फैक्टर असंतुलित हो जाए तब उसे रोग कहते हैं। यह परिभाषा डब्ल्यू एच ओ के द्वारा दी गई है, विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा दी गई है। डब्ल्यू एच ओ जिसका मुख्यालय जिनेवा के अंदर है, वो रोगों के बारे में अध्ययन करता है और रोगों के बारे में अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है उसे बोलते हैं पैथोलॉजी। तो इसे समझने के वायरस जनित रोग को पढ़ने से पहले हम रोगों का क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। क्लासिफिकेशन देखेंगे कि रोग है क्या और रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पहला ही प्रश्न होता है कि रोगों का अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है उसे बोलते हैं पैथोलॉजी। रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? पैथोलॉजी कहलाता है। रोग के कारणों का अध्ययन, रोग के कारणों का अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है उसे बोलते हैं ईटियोलॉजी। ईटियोलॉजी के अंदर रोग के विभिन्न तरीके के कारकों का अध्ययन करते हैं। और रोग मुख्यतया दो प्रकार के हैं। पहला रोग है जन्मजात या आनुवांशिक रोग। ऐसे रोग जो जन्म के समय से ही उपस्थित होते हैं उन्हें आनुवांशिक रोग या जन्मजात रोग के नाम से जानते हैं। और जो जन्म के बाद होते हैं, जन्म के बाद होते हैं उन्हें बोलते हैं अर्जित रोग। तो जन्म के बाद होने वाले रोगों को क्या कहेंगे? अर्जित। जबकि जन्म के समय से ही उपस्थित होते हैं या गुणसूत्र की विकृति की वजह से होते हैं या जीन में परिवर्तन, म्यूटेशन, उत्परिवर्तन की वजह से होते हैं, ऐसे रोगों को कहते हैं आनुवांशिक या जन्मजात रोग, जिनके एग्जाम्पल्स यहाँ दिए गए हैं। डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चंस पूछा जाता है, जैसे कि लेवल फर्स्ट के अंदर लास्ट बार भी एक क्वेश्चन पूछा गया था REET में कि निम्न में से कौन सा आनुवांशिक रोग नहीं है या कौन सा आनुवांशिक रोग है। तो आनुवांशिक रोग में हीमोफीलिया, हीमोफीलिया जिसे महारानी विक्टोरिया के परिवार में सबसे पहले देखा गया था, जिसे शाही रोग के नाम से भी जाना जाता है, ये एक आनुवांशिक रोग है जिसमें चोट लगने पर रोगी को रक्त का थक्का नहीं बनता, ब्लीडिंग लंबे टाइम तक होती रहती है क्योंकि रक्त का थक्का बनाने वाले जो फैक्टर्स होते हैं उनकी कमी होती है उसके ब्लड के अंदर, इसलिए ये हीमोफीलिया एक आनुवांशिक रोगों की कैटेगरी में है। दूसरा है वर्णांधता, जिसे बोलते हैं रंगों के प्रति अंधता, जिसमें कलर दिखाई नहीं देते। हमारे आँखों के अंदर दो प्रकार की कोशिकाएं होती हैं, एक शंकु एक शलाका। शलाकाओं का काम होता है अंधेरे उजाले का ज्ञान कराना, जबकि शंकुओं का काम होता है रंगों में विभेदन करना। और यदि किसी रोगी को प्राथमिक रंग, प्राथमिक रंग, प्राथमिक रंग तीन हैं, एक है रेड, एक है ग्रीन और एक है ब्लू। इन तीनों कलरों में यदि विभेदन नहीं हो पाता, यदि कलरों में अंतर स्पष्ट नहीं कर पाते, तब उसे वर्णांधता कहते हैं या इसे कलर के प्रति अंधता कहते हैं। तो ये आनुवांशिक रोग है। सिकल सेल एनीमिया सामान्यतः दे हमारी आरबीसी, स्तनधारियों की आरबीसी उभय अवतल होती है, वाई कॉनकेव होती है, उभय अवतल। और यदि इस आरबीसी लाल रक्त कणिका की आकृति में परिवर्तन हो जाए और इसके आकार, इस आकार के बजाय आरबीसी की आकृति यदि हंसियाकार हो जाती है तब उसे सिकल सेल एनीमिया कहते हैं। इसमें खून की कमी होती है। सिंड्रोम हो सकता है, सिंड्रोम किसी भी गुणसूत्र की संख्या में वृद्धि हो जाए या विभिन्न प्रकार के गुणसूत्र पर उपस्थित जीन में विकृति हो जाए, इनकी वजह से जो रोग होते हैं उन्हें सिंड्रोम कहते हैं। जैसे कि क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम हो सकता है, टर्नर सिंड्रोम हो सकता है, या डाउन सिंड्रोम हो सकता है, पटाउ सिंड्रोम हो सकता है, सुपर मेल हो सकता है, सुपर फीमेल। इन रोगों के बारे में डिटेल्स में अपन जब टॉपिक पढ़ेंगे रोग तब पढ़ेंगे। अभी अपन ये देख रहे हैं कि कौन से जन्मजात आनुवंशिक रोग हैं और कौन से अर्जित रोग, संक्रामक और असंक्रामक हैं। तो जन्म जन्मजात आनुवंशिक रोगों के अंदर हीमोफीलिया, वर्णांधता, सिकल सेल एनीमिया और सिंड्रोम। इधर की साइड में देखें तो अर्जित रोग, अर्जित का मतलब था जन्म के बाद होने वाले रोग। इनमें दो प्रकार के होते हैं, एक संक्रामक इन्फेक्शियस जो कि किसी ना किसी सूक्ष्म जीव की वजह से होते हैं, वो सूक्ष्म जीव प्रोटोजोआ हो सकता है या बैक्टीरिया जीवाणु हो सकता है या वायरस विषाणु हो सकता है। इधर की साइड में देखें तो असंक्रामक रोग, असंक्रामक वे होते हैं जो जो जिनमें कोई ना कोई सूक्ष्म जीव भाग नहीं लेता या शरीर के अंदर विभिन्न तरीके की उपापचय क्रियाओं के डिस्टर्ब हो जाने की वजह से हो सकता है। जैसे कि एक कैंसर, कैंसर का मतलब जब शरीर के अंदर समसूत्री विभाजन अनियमित हो जाते हैं या शरीर के अंदर उपस्थित जो कोशिका हैं वो अनियंत्रित रूप से विभाजन करके ग्रुप बनाने लग जाती हैं, तब उसे कैंसर कहते हैं। कैंसर का अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में करते हैं उसे बोलते हैं ऑन्कोलॉजी या कार्सिनोलॉजी। और कैंसर उत्पन्न करने वाले जो कारक होते हैं उन्हें कार्सिनोजन कहते हैं। ये कोई भी केमिकल हो सकता है। दूसरा है एनीमिया। एनीमिया जिसे रक्त अरक्तता के नाम से भी जाना जाता है। रक्त अरक्तता, अरक्तता मतलब कमी, खून की कमी होती है। ये एनीमिया के कई सारे फैक्टर्स हो सकते हैं। ये हो सकता है कि किसी भी व्यक्ति के अंदर आरबीसी की संख्या में कमी हो जाए, हो सकता है कि किसी के अंदर आरबीसी की आकृति में परिवर्तन हो जाए, हो सकता है कि किसी के अंदर हीमोग्लोबिन की कमी हो जाए जो नॉर्मली लगभग 15 से 18 ग्राम परसेंटेज तक होता है, या हो सकता है कि किसी के अंदर फॉलिक एसिड की कमी हो जाए तो फॉलिक एसिड की कमी की वजह से हो सकता है, या हो सकता है कि किसी के अंदर विटामिन बी बारह की कमी हो जाए तो विटामिन बी बारह की कमी हो जाए, फॉलिक एसिड की कमी हो जाए, आरबीसी की संख्या घट जाए या आरबीसी की आकृति में परिवर्तन हो जाए, ये सब एनीमिया की कैटेगरी में आते हैं और एनीमिया असंक्रामक रोग का उदाहरण है। हार्मोन संबंधी अपने पिछले अध्याय के अंदर ये देखा था कि कुछ ऐसे रोग हैं जो हार्मोन्स की अधिकता या कमी की वजह से होते हैं। ये सारे रोग भी असंक्रामक रोगों में आते हैं। जैसे अपन ने गलगंड या घेंगा रोग सुना था जो थायरोक्सिन की कमी की वजह से होता है। एक अपन ने एडिसन रोग सुना था जो एल्डोस्टेरोन हार्मोन की कमी की वजह से होता है। या यदि किसी के अंदर पैराथार्मोन, पैराथायराइड हार्मोन या पैराथार्मोन्स की कमी होती है तो कमी की वजह से टिटेनी रोग हो जाता है। ये जितने भी हार्मोन्स की कमी से होने वाले रोग हैं वो सारे के सारे असंक्रामक रोग के उदाहरण होते हैं।
नेक्स्ट है अभाव रोग। ये अभाव रोग वे रोग होते हैं जो कोई ना कोई संतुलित भोजन में पोषक तत्व की कमी की वजह से होते हैं। जैसे माना कि यदि किसी भी व्यक्ति के अंदर शरीर में पानी की कमी है तो पानी की यदि कमी हो जाती है तब उसे निर्जलीकरण या डिहाइड्रेशन कहते हैं। तो पानी की कमी को क्या कहेंगे? डिहाइड्रेशन या निर्जलीकरण। या हो सकता है कि किसी के अंदर प्रोटीन्स की कमी हो जाए। यदि किसी में प्रोटीन की कमी हो जाए तो प्रोटीन की कमी की वजह से क्वाशियोरकोर और मैरेस्मस रोग हो जाते हैं, या विटामिन्स की कमी से हो सकता है। तो जैसे जैसे शरीर के अंदर पोषक तत्व की कमी हो या हार्मोन में डिस्टर्ब हो जाए या आरबीसी विकृत हो जाए या आरबीसी की संख्या घट जाए, ये सारे रोग किस कैटेगरी में जाएंगे? असंक्रामक। तो असंक्रामक, संक्रामक और ये जन्मजात। संक्रामक रोगों को अपन थोड़ा सा डिटेल में देखें तो डिटेल में देखने पर ये तीन प्रकार के हैं। एक है प्रोटोजोआ जनित, जिनसे रिलेटेड अपेक्षाकृत सबसे ज़्यादा प्रश्न मलेरिया से रिलेटेड ही आता है। दूसरा है जीवाणु जनित और तीसरा है वायरस जनित। प्रोटोजोआ जनित रोगों के नाम आपको याद रखने पड़ेंगे, इनको डिटेल में ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत अभी नहीं है, टॉपिक जब पढ़ेंगे तब डिटेल में लिखेंगे। मलेरिया, अमीबियासिस, अफ्रीकन निद्रा रोग, पायरिया, काला आजार, ल्यूकोरिया। तो अपनी वापस स्लाइड पहले क्वेश्चन पर पढ़ चलते हैं। प्रश्न पूछा है वायरस जनित रोग कौन सा है? वायरस जनित रोग कौन सा है? वायरस जनित रोगों में पोलियो, प्लेग, कोलेरा, टाइफाइड। यहाँ देखा जाए तो जो पोलियो है, ये पोलियो यहाँ मैंने वायरस जनित रोगों की कैटेगरी में लिखा है। तो सीधा ही प्रश्न है कि पोलियो किस प्रकार का रोग है? वायरस जनित रोग है। यदि आपसे प्रश्न पूछा जाए कि ट्यूबरकुलोसिस किस प्रकार का रोग है तो आपका आंसर हो जाएगा जीवाणु जनित संक्रामक रोग है। आपसे सिंपल प्रश्न पूछा जाए कि कैंसर किस प्रकार का रोग है, सीधा आंसर हो जाएगा असंक्रामक रोग है, जिसमें समसूत्री विभाजन तेज गति से अनियमित रूप से यदि हो जाते हैं तो कोशिकाएं गांठ बना लेती हैं, उन्हीं गांठों को नियोप्लाज्म या ट्यूमर कहा जाता है। अमीबियासिस, जिसे अपन पेचिस के नाम से जानते हैं, ये अमीबियासिस भी प्रोटोजोआ जनित रोगों की कैटेगरी में आता है। अमीबियासिस का कारण होता है एंट अमीबा हिस्टोलाइटिका प्रोटोजोआ, जिसमें बड़ी आंत मुख्यतः प्रभावित होती है, दूषित पानी की वजह से होता है। जबकि जो मलेरिया है, इस मलेरिया का कारण होता है प्लाज्मोडियम। प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ की वजह से होता है और इस प्लाज्मोडियम को फैलाने का काम करती है मच्छर, मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने की वजह से होता है। अफ्रीकन निद्रा रोग, या अफ्रीकन निद्रा रोग प्रोटोजोआ जनित रोग है, जो कि सीसी मक्खी के काटने की वजह से होता है। कौन सी मक्खी है? सीसी। सीसी मक्खी के काटने की वजह से होने वाले रोग को अफ्रीकन निद्रा रोग कहते हैं। यह ट्रीपेनोसोमा गैम्बियंस की वजह से होता है।
ऐसे ही पायरिया, पायरिया जो कि एंट अमीबा जिंजीवेलिस की वजह से होता है। यदि किसी के अंदर एंट अमीबा जिंजीवेलिस प्रोटोजोआ का इन्फेक्शन हो जाए तो उसकी वजह से रोग होगा, उसे क्या नाम देते हैं अपन? पायरिया कहते हैं, जिसमें दांत मसूड़ों से संबंधित रोग होगा। काला अजार, ये जो काला अजार है ये लीशमानिया डोनोवानी प्रोटोजोआ की वजह से होने वाला रोग है। इसके बाद है ल्यूकोरिया, जो कि ट्राइकोमोनास वेजिनेलिस प्रोटोजोआ की वजह से होता है। तो अभी आपको केवल शॉर्ट में याद रखें, जब अपन डिटेल में चैप्टर पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे। मलेरिया, अमीबियासिस, अफ्रीकन निद्रा रोग, पायरिया, काला आजार और ल्यूकोरिया, ये प्रोटोजोआ से होते हैं। जीवाणु जनित रोग हैं ट्यूबरकुलोसिस, जिसे क्षय रोग भी कहते हैं या इसी को बोलते हैं तपेदिक। इसी रोग को क्या नाम दिया जाता है? तपेदिक के नाम से भी इसी को जाना जाता है। इसके बैक्टीरिया के बारे में रॉबर्ट कोच ने सबसे पहले बताया था। कुष्ठ रोग है जिसे लेप्रोसी कहते हैं। हैजा, हैजा को बोलते हैं कोलेरा। हैजा को क्या कहते हैं इंग्लिश में? कोलेरा कहते हैं। इसको विसूचिका के नाम से भी जाना जाता है। डिप्थीरिया, डिप्थीरिया को दम घोंटू के नाम से भी जाना जाता है। दम घोंटू क्योंकि इसमें सांस लेने में तकलीफ होती है, इसी कारण इसे दम घोंटू के नाम से जानते हैं। तो अपना जो पहला प्रश्न था वो प्रश्न था वायरस जनित रोग कौन सा है? तो वायरस जनित रोग कौन सा हो गया आपका? पोलियो। ये जो बैक प्लेग है ये बैक्टीरिया की वजह से होता है। ये बैक्टीरिया, ये तीनों ही बैक्टीरिया की वजह से होते हैं। जब बैक्टीरिया अर्थात जीवाणु की वजह से होते हैं, ये जीवाणु जनित रोगों के उदाहरण हैं जो केवल चार्ट पढ़ने से ही आपका सही हो जाएंगे, ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत अभी नहीं है। आगे क्वेश्चन पूछा गया, संक्रामक रोग हैजा होने का कारण क्या है? हैजा होने का कारण क्या है? हैजा होने का कारण, इसे पढ़ने से पहले हैजा, हैजा अभी अभी देखा था, हैजा को कोलेरा के नाम से जानते हैं, कोलेरा, कोलेरा। इनमें जब किसी भी बैक्टीरिया का नाम दिया जाता है तो उसके पीछे हल्की सी हिंट आती है उसकी स्पेसीज के रूप में, जैसे क्लोस्ट्रीडियम टेटेनी, टेटेनी वैसे इसके नाम से पता चल रहा है कि इस टेटेनी की वजह से टेटनस रोग होगा। क्लोस्ट्रीडियम टेटेनी से कौन सा रोग होगा? टेटनस, टेटनस रोग होगा। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, इसके भी नाम में पीछे की साइड में छुपा हुआ है, इससे टीबी रोग होगा, तपेदिक रोग होगा। माइकोबैक्टीरियम लेप्रे, लेप्रे में पीछे हल्का सा हिंट मिली है, लेप्रोसी रोग होता है। लेप्रोसी जिसे अपन कुष्ठ रोग के नाम से भी जानते हैं, तो लेप्रोसी या कुष्ठ रोग का कारण होता है माइकोबैक्टीरियम लेप्रे। ट्यूबरकुलोसिस का कारण होता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। क्लोस्ट्रीडियम टेटेनी की वजह से होने वाला जो रोग है वो है टेटनस। और लास्ट में बचा विब्रियो कोलेरी, कोलेरी का मतलब होता है हैजा, हैजा। तो हैजा रोग जो होता है वो किसकी वजह से हुआ? Vibrio cholerae. संक्रामक रोग हैजा संक्रामक रोगों की कैटेगरी में आता है, जन्म के बाद होता है और इसका कारण होता है vibrio cholerae. Vibrio cholerae bacteria की वजह से होता है।
इन रोगों के अंदर इन इसमें जो ऑप्शंस दिए गए थे, इन ऑप्शंस में क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी, ट्यूबरकुलोसिस, लेप्रोसी और हैजा, इनके बारे में हल्का सा डिटेल में देखते हैं। तो डिटेल में देखने पर आपको पहला रोग मिलेगा ट्यूबरकुलोसिस, क्षय रोग जिसे कहते हैं। क्षय रोग या इसी को अभी अपन ने तपेदिक के नाम से भी लिखा था, तपेदिक, तपेदिक कहें या इसी को कोच रोग के नाम से भी जाना जाता है, कोच रोग, क्योंकि रॉबर्ट कोच ने इसके बैक्टीरिया के बारे में बताया था, इसीलिए इसे कोच रोग के नाम से भी जाना जाता है। इस ट्यूबरकुलोसिस का रोग कारक है mycobacterium tuberculosis. Mycobacterium tuberculosis bacteria की वजह से होता है। इसका संचरण संक्रमित रोगी के संपर्क में आने से होता है। किसी भी संक्रमित रोगी के जब लार, थूक या नाक से निकलने वाला जो श्लेष्मा या ऐसे चिपचिपे पदार्थ जब किसी दूसरे व्यक्ति के संपर्क में लगातार आते रहते हैं तो उनकी वजह से इस तरीके का रोग होता है। ऐसे जो रोग होते हैं जो चिपचिपे पदार्थों के संपर्क में आने की वजह से होते हैं, उन्हें बोलते हैं ड्रॉपलेट इन्फेक्शन। ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन होते हैं जो अपशिष्ट पदार्थ, चिपचिपे पदार्थ होते हैं, उनके संपर्क में आने की वजह से होता है। जैसे अभी जो चर्चा में है, माहौल में है, जिसे महामारी नाम दिया गया है, अर्थात कोरोना वायरस। कोरोना वायरस जो कोविड नाइन्टीन है, ये जो कोरोना बीमारी चल रही है वो भी ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है, क्योंकि ये लार, थूक या आँख के आंसू या नाक से निकलने वाले श्लेष्मा, इनकी वजह से हो सकता है। तो ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन। प्रभावित अंग मुख्यतया फेफड़े। वैसे ट्यूबरकुलोसिस के अंदर फेफड़ों के अलावा ब्लड भी प्रभावित होता है। हड्डी के अंदर बनी हुई कोई भी गांठ टीबी की हो सकती है या लसी का गांठें होती है, लिम्फ नोड्स होती हैं, उनकी साइज में वृद्धि हो जाती है, जिसे लिम्फेडिनाइटिस कहते हैं। तो मुख्यतः प्रभावित अंग पूछा जाए तो मुख्य प्रभावित अंग ट्यूबरकुलोसिस के अंदर क्या है, फेफड़े हैं। और कोरोना के अंदर भी मुख्यतः क्या प्रभावित होते हैं, फेफड़े ही प्रभावित होते हैं, क्योंकि वो भी ड्रॉपलेट इन्फेक्शन ही है, वो भी रोगी के संपर्क में आने की वजह से होता है। इसकी जांच के लिए जब ट्यूबरकुलोसिस की जांच की जाती है तो इसकी जांच के लिए एक विशेष प्रकार का टेस्ट किया जाता है। वो विशेष प्रकार का टेस्ट है जांच, मोंटेक्स टेस्ट करते हैं। इसमें मोंटेक्स टेस्ट किया जाता है और जब यदि मोंटेक्स टेस्ट पॉजिटिव आ जाए तो उसके समझ लो कि ट्यूबरकुलोसिस पॉजिटिव है, अर्थात उसको टीबी हुआ है, उसके फेफड़ों में इन्फेक्शन बढ़ रहा है। इसके ट्रीटमेंट प्लान या उपचार या बचाव के लिए एक शब्द है बचाव, बचाव प्रोफाइलैक्सिस। रोग होने से पहले जो भी अपन सावधानी बरतते हैं उन्हें प्रोफाइलैक्सिस या बचाव कहते हैं। और रोग होने के बाद जिन औषधियों का उपयोग करते हैं या जिन तरीके या सावधानी करते हैं या दवाइयों का यूज़ करते हैं तब उसे उपचार कहते हैं। इसके लिए दो हैं मेन, एक है बीसीजी का टीका। बीसीजी का टीका जो जन्म के तुरंत बाद लगाया जाता है, अर्थात किसी भी नवजात शिशु में लगने वाला पहला टीका भी है ये बीसीजी। बीसीजी का पूरा नाम आपको याद रखना पड़ेगा, पूरा नाम है bacillus Calmette Guerin, bacillus Calmette Guerin, bacillus Calmette Guerin. ये जन्म के सात दिन के भीतर लगाए जाने वाला पहला टीका है जो आपको याद रखना है। बीसीजी का टीका जिनके अंदर लगा है उन लोगों में कोरोना का इन्फेक्शन होने की संभावना भी कम है। अर्थात इंडिया के अंदर मुख्य रूप से 1948 के बाद से लगना स्टार्ट हुआ, प्रभावी रूप से इसे लगाया गया और जिनके अंदर ये बीसीजी का टीका लगा हुआ है उनमें कोरोना का इन्फेक्शन होने की संभावना भी बहुत कम ना के बराबर है, क्योंकि ये भी फेफड़ों को सुरक्षा प्रदान करता है। दूसरा है डॉट्स। डॉट्स डॉट्स का पूरा नाम लास्ट बार एग्जाम में पूछा भी गया था। डॉट्स ये डब्ल्यू एच ओ के द्वारा ट्यूबरकुलोसिस को दुनिया में से हटाने के लिए चलाया गया एक अभियान है, जिसके अं-, जिसका पूरा नाम है direct observation direct observation treatment short course, direct observation treatment short course. ये लास्ट बार पूछ लिया गया, REET के अंदर लास्ट बार आया था ये कि डॉट्स का पूरा नाम क्या है। इसमें रोगी की प्रत्यक्ष देखभाल की जाती है, इसलिए इसे डायरेक्ट बोलते हैं। जब किसी के अंदर ये मोंटेक्स टेस्ट पॉजिटिव आता है या उसके लार थूक का टेस्ट किया जाता है, टिश्यू कल्चर किया जाता है, तब उसके बाद उसे अपने किसी भी नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र से ये डॉट्स थेरेपी लेनी होती है, जिसे पक्के इलाज का पक्का वादा बोलते हैं। अर्थात यदि कोई डॉट्स का ट्रीटमेंट लगातार लेता है, चार से छः महीने का लगातार ट्रीटमेंट लेता है, तो उसके अंदर ट्यूबरकुलोसिस नहीं होता। अर्थात ट्यूबर की यदि बीमारी है तो धीरे धीरे करके ठीक हो जाती है, इसलिए इसे डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन थेरेपी, थेरेपी भी बोलते हैं। ट्रीटमेंट का ही दूसरा टर्म हो सकता है थेरेपी हो सकता है। ये शॉर्ट कोर्स या कोर्स की जगह आपको टर्म भी हो सकती है। ये लघु पथ होता है, मतलब कम समय के लिए लिए जाने वाला ऐसा ट्रीटमेंट प्लान है जिसमें विभिन्न प्रकार की एंटीबायोटिक देकर ट्यूबरकुलोसिस को हटाया जाता है। ये डब्ल्यू एच ओ के द्वारा विश्व भर में से टीबी को हटाने के लिए चलाया गया है। तो इसमें मेन मेन चीज़ें आपको याद रखनी है कि टीबी, जिसके बारे में रॉबर्ट कोच वैज्ञानिक के द्वारा बताया गया, तपेदिक बोलते हैं, इसी को क्षय बोलते हैं, रोग कारक है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। इसके फैलने के लिए माध्यम का काम करते हैं संक्रमित रोगी, और ऐसे चिपचिपे पदार्थों के संपर्क में आने की वजह से जो इन्फेक्शन होते हैं उन्हें ड्रॉपलेट इन्फेक्शन कहते हैं। मेनली प्रभावित अंग है फेफड़े, और इसकी जांच होती है मॉन्टेक्स टेस्ट या ट्यूबरक्यूलिन टेस्ट कहते हैं। इसके बचाव के लिए बीसीजी का टीका लगाते हैं। बीसीजी का पूरा नाम बेसिलस कामेट और ग्यूरिन। बीसीजी जन्म के बाद दिया जाने वाला टीका। DOTS, DOTS direct observation therapy short course, course की जगह आपको टर्म हो सकता है, थेरेपी यानी ट्रीटमेंट प्लान होता है। दूसरा है हैजा। हैजा को बोलते हैं कॉलेरा, इसी को कॉलेरा कहा जाता है, कॉलेरा। इससे हैजा में रोग कारक है विब्रियो कॉलेरी। ये प्रश्न पहले पूछा भी गया है, जैसे कि अभी आपने पिछली स्लाइड में ये देखा था कि संक्रामक रोग हैजा होने का कारण क्या है, तो हैजा होने का कारण क्या है? Vibrio cholerae. तो इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? Vibrio cholerae. Mycobacterium leprae से क्या होता है? लेप्रोसी। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस से क्या होता है? टीबी। क्लोस्ट्रीडियम टेटेनी से क्या होता है? टिटनेस। तो है अपने इस प्रश्न का आंसर क्या हो गया? Vibrio cholerae. और जो विब्रियो कोलेरी है ये दूषित जल की वजह से हो सकता है, दूषित भोजन के माध्यम से फैल सकता है। यदि प्रदूषित खाना पीना है, प्रदूषित भोजन है और इसे अपन यूज करते रहते हैं तो छोटी आंत के अंदर मुख्यतः इन्फेक्शन हो जाता है। इस रोग को फैलाने में वाहक का जो काम करती है वो घरेलू मक्खी करती है। अपने घरों में रहने वाली जो घरेलू मक्खी है उस घरेलू मक्खी की वजह से इन्फेक्शन होता है। अतः वाहक कौन हुई? घरेलू मक्खी। प्रभावित अंग मुख्यतया स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत होती है। संचरण का तरीका दूषित जल या भोजन हो सकता है। रोग कारक बैक्टीरिया को याद रखें विब्रियो कोलेरी। विब्रियो इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसकी जो आकृति होती है वो कोमा के रूप में होती है, इसलिए विब्रियो बोलते हैं। इसमें होता यह है कि जब किसी के हैजा होता है या इस बैक्टीरिया का इन्फेक्शन होता है तो उसके शरीर के अंदर पानी की कमी होती है, या यूँ कह सकते हैं कि डिहाइड्रेशन होता है। उल्टी दस्त निरंतर होने की वजह से शरीर में पानी की कमी हो जाती है। मेटाबॉलिक रेट, उपापचय क्रियाएं धीरे धीरे घटती जाती हैं, अतः उसमें छोटी आंत में इन्फेक्शन हुआ। इससे बचाव के लिए ओ आर एस का घोल दिया जाता है। O R S, O R S पूरा नाम होता है oral rehydration, oral rehydration salt. Oral rehydration, rehydration और एक शब्द होता है डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन निर्जलीकरण।
निर्जलीकरण का मतलब पानी की कमी होती है और पानी की कमी होना हैजे का लक्षण है। इसकी पानी की क्षतिपूर्ति करने के लिए इसे ओ आर एस पिलाते हैं, जिससे पानी की धीरे धीरे पूर्ति होती रहती है। ये साल्ट्स के रूप में होता है। तो ओ आर एस का गोल किससे बचाव के लिए पिलाया जाता है? हैजा। हैजा में मुख्य प्रभावित अंग कौन सा है? छोटी आंत। वाहक कौन होती है? घरेलू मक्खी। बैक्टीरिया का नाम क्या है? विब्रियो कोलेरी। कोलेरी, कोलेरा, इसलिए कोलेरी। नेक्स्ट डिजीज है टाइफाइड। ये जो टाइफाइड है जिसे इंटेरिक फीवर कहते हैं या आंत्रीय ज्वर, इंटेरिक फीवर, इंटेरिक फीवर, या इसे नॉर्मल भाषा में मोती जरा भी कहा जाता है, मोती जरा, इंटेरिक फीवर या मोती जरा या टाइफाइड। ये टाइफाइड के रोग कारक का नाम है साल्मोनेला टाइफी। देखें इसमें भी टाइफी शब्द है, इसलिए नाम से पता चल जाएगा टाइफी। हैजा है विब्रियो कोलेरी, पैराटाइफाइड है साल्मोनेला पैराटाइफी, किसी को डिप्थीरिया हो रहा है कोरिनोबैक्टीरियम डिप्थीरी, किसी को गोनोरिया हो रहा है नीजेरिया गोनोरी, किसी को निमोनिया हो रहा है न्यूमोकोकल निमोनी। तो जो बैक्टीरियाज होते हैं उनके पीछे एक हिंट आती है जिससे उसके रोग का भी पता लगा सकते हैं आप वैसे आसानी से। तो साल्मोनेला टाइफी की वजह से कौन सा रोग होगा? टाइफी, टाइफाइड। इसका संचरण वो भी दूषित जल, दूषित भोजन की वजह से होता है। इसमें भी छोटी आंत प्रभावित होती है और इसकी वाहक भी घरेलू मक्खी होती है। इसको भी फैलाने का काम करती है घरेलू मक्खी। घरेलू मक्खी की वजह से ये रोग होता है। इसके बचाव के लिए टीएबी का टीका लगाया जाता है। टीएबी या इसमें विभिन्न प्रकार की जो एंटीबायोटिक होती हैं, सिप्रोफ्लोक्सासिन वगैरह, इनका भी यूज करते हैं। टीएबी, टीएबी जो स्पेशली टाइफाइड के लिए यूज करते हैं। टीएबी का पूरा नाम आप याद रखें, typhoid anti bacteroid, typhoid antibacteroid, typhoid antibacteroid, यानी कि ये जो टाइफाइड है उसके एंटी काम करेगा और ये इस बैक्टीरिया पर प्रभावी है। इसकी स्पेशल जांच विडाल टेस्ट इम्पोर्टेंट है, REET के एग्जाम के लिए स्पेशली इम्पोर्टेंट है, जमकर इम्पोर्टेंट, क्योंकि एक प्रश्न लास्ट बार भी लेवल फर्स्ट में ऑप्शन वन के भी आया था। तो विडाल टेस्ट का संबंध किससे है? टाइफाइड से। इसी प्रकार जैसे दूसरे एलिसा टेस्ट है वो एड्स के अंदर स्पेशली पूछा जाता है। मोंटेक्स टेस्ट है वो मोंटेक्स टेस्ट अभी आपने ट्यूबरकुलोसिस में देखा था। तो टाइफाइड, इंटेरिक फीवर, मोतीजरा, बैक्टीरिया का नाम साल्मोनेला टाइफी, वाहक घरेलू मक्खी वेक्टर का काम करती है, प्रभावित अंग छोटी आंत, और इसके जांच के लिए विडाल टेस्ट यूज किया जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। उपचार करने के लिए टीएबी का टीका लगाते हैं या वेरियस प्रकार के जो एंटीबायोटिक्स हैं उनका यूज भी किया जाता है।
प्लेग, जिसे काली मौत कहा जाता है, ब्लैक डेथ के नाम से जानते हैं, इसको फैलाने का काम करती है Yersinia pestis. Yersinia pestis plague रोग फैलाती है। इस बैक्टीरिया का इन्फेक्शन चूहों के पिस्सुओं के काटने की वजह से होता है। चूहों के शरीर पर छोटे-छोटे पिस्सू पाए जाते हैं जो चूहों को खाते हैं, और यदि ये पिस्सू हमारे शरीर को काट जाते हैं तो उसका इन्फेक्शन हो सकता है प्लेग के रूप में, जिसमें सामान्यतः सांस लेने में तकलीफ हो सकती है, निमोनिया के जैसे लक्षण भी दिखाई देते हैं, या प्रभावित अंग के रूप में लिम्फ नोड्स या लसिका गांठ जिन्हें कहा जाता है उनमें सूजन आ जाती है। लिम्फ नोड्स जैसे कि इस जगह पर अपने जीभ के दोनों साइड में बाइलेटरल टॉन्सिल्स होते हैं। ये जो टॉन्सिल्स होते हैं इनमें सूजन आ जाए तो उसे टॉन्सिलाइटिस कहते हैं, जो कि इसका इंडिकेशन है, संकेत भी होता है। या एक्जिला के अंदर होते हैं, या यूँ कहें कि हमारी स्प्लीन, स्प्लीन जो मानव शरीर की सबसे बड़ी लिम्फ नोड्स या लसिका गांठ भी है, उसमें सूजन आ जाती है, जिसे स्प्लीनोमेगैली कहा जाता है। तो इस प्लेग या खाली काली मौत के अंदर मुख्य प्रभावित संरचना होती है ये लिम्फ नोड्स। लिम्फ नोड्स के अंदर सूजन आ जाती है, जिससे शरीर के अंदर एंटीबॉडी बनने में प्रॉब्लम आती है। ये फैलने का माध्यम क्या है? चूहों के शरीर पर पाए जाने वाले विशेष प्रकार के पिस्सुओं के काटने की वजह से होता है, यानी चूहे इसको फैलाते हैं। और इसका कारक है यार्सिनिया पेस्टिस। संक्रामक रोग जीवाणु की वजह से होता है ये। और इसके बचाव के लिए कोलरा वैक्सीन काम में लेते हैं। कोलरा वैक्सीन ये इसके बचाव के लिए काम में ली जाती है, या इसके लिए ट्रीटमेंट थेरेपी के रूप में, ट्रीटमेंट के रूप में जेंटामाइसिन का भी यूज किया जाता है। जेंटामाइसिन, जेंटामाइसिन एंटीबायोटिक का भी यूज करते हैं, या इसके लिए सिप्रोफ्लोक्सासिन, सिप्रोफ्लोक्सासिन एंटीबायोटिक का यूज भी किया जाता है। तो कोलरा वैक्सीन इसके लिए लगाई गई। ये प्लेग पहले महामारी के रूप में भी हो चुका है। जैसे आज के समय में जो कोरोना का इन्फेक्शन चल रहा है, जो कि चीन के वुहान शहर से आया है, उसी प्रकार चीन से भी, चीन से ये इस रोग की भी उत्पत्ति हुई थी चौदहवीं सदी में, और चौदहवीं सदी में भी ये महामारी के रूप में चीन से ही फैल कर आया, जो पूरे संसार भर में फैल गया। इंडिया के अंदर इसमें मुख्यतया इसके जो रोगी देखे गए थे वो मुंबई के अंदर मिले थे। तो ये भी एक महामारी के रूप में आया जो चीन में फैला था चौदहवीं सदी के अंदर। इसका जो कारण निकला था वो चूहे ही थे। उस टाइम पर वैक्सीन विकसित की गई थी जिसका नाम था कोलरा वैक्सीन। इसमें एंटीबायोटिक भी कारगर हुई। इसमें एंटीबायोटिक के रूप में जेंटामाइसिन और सिप्रोफ्लोक्सासिन। तो ये काली मौत, प्लेग, पोलियो, पोलियो वायरस जनित रोग है। पहले प्रश्न देखा था अपन ने कि वायरस जनित रोग कौन सा है, तो वायरस जनित रोगों की कैटेगरी में है पोलियो। पोलियो को पोलियोमाइलाइटिस भी कहा जाता है, इसी को बोलते हैं पोलियोमाइलाइटिस, पोलियोमाइलाइटिस। तो इसे पोलियोमाइलाइटिस के नाम से भी जानते हैं।
ये वायरस जनित और वायरस का नाम है पोलियो वायरस या picorna virus. Picorna virus entero virus भी कहा जाता है। ये पिकोरमा वायरस, पोलियो वायरस इसके मुख्यतः वायरस हैं और ये फैलने का माध्यम होता है दूषित जल या भोजन। यह भी प्रदूषित पानी अर्थात ये जल जनित रोग का ही उदाहरण है। हैजा भी जल जनित होता है मेनली और टाइफाइड भी ज़्यादातर पानी की वजह से ही होता है। प्रभावित अंग है तंत्रिका तंत्र और पेशी, मसल्स, पेशी। जो मानव शरीर के अंदर जो पेशी होती हैं वो सिक्स थ्री नाइन छः सौ उनतालीस पेशी होती हैं। पेशियों में इन्फेक्शन हो जा हो जाता है जिससे पेशियां काम करना बंद करती हैं और पेशी और तंत्रिकाओं का एक इंटरेक्शन होता है, एक दूसरे से संबंध होता है। ये प्रभावित हो जाने की वजह से शरीर में अपंगता के जैसे लक्षण दिखाई देते हैं और इसका बचाव ओरल पोलियो वैक्सीन, जिसे ओपीवी ओरल पोलियो वैक्सीन के नाम से जानते हैं, ये पोलियो हाल ही में उन्मूलन रोगों की कैटेगरी में रखा गया है। उन्मूलन रोग, उन्मूलन रोग वे रोग होते हैं जो उन्मूलन वे रोग होते हैं जो आगे चलकर नहीं होंगे। तो उन्मूलन रोगों की कैटेगरी में हाल ही में कौन से रोग को रखा गया है? पोलियो को। इससे पहले भी जो बड़ी माता का रोग है उसे उन्मूलन रोगों की कैटेगरी में रखा गया था। तो बड़ी माता रखी गई, बड़ी माता स्मॉल पॉक्स जिसे कहते हैं। उसके बाद नारू या बाला रोग होता है एक, नारू या बाला रोग जो कि हेलमिंथ जनित रोग का उदाहरण है, ये भी उन्मूलन रोग है। और अभी हाल में जो उन्मूलन रोगों की कैटेगरी में रखा गया है ये पोलियो है। इस पोलियो की जो वैक्सीन विकसित की गई, ये वैक्सीन है ओरल पोलियो वैक्सीन, जिसे अपन नॉर्मली बोलचाल में दो बूंद जिंदगी के नाम से जानते हैं। जब पल्स पोलियो अभियान की शुरुआत हुई थी तो पल्स पोलियो अभियान, यह पल्स पोलियो अभियान की पल्स पोलियो पल्स पोलियो अभियान की शुरुआत दिसंबर उन्नीस सौ पचानवे में हुई थी। राजस्थान के अंदर इसकी स्पेशली शुरुआत चित्तौड़गढ़ से हुई थी। यह प्रश्न लास्ट बार REET level1 के अंदर पूछा भी गया था कि पल्स पोलियो अभियान की शुरुआत कब हुई थी। तो पल्स पोलियो अभियान की शुरुआत दिसंबर उन्नीस सौ पचानवे चित्तौड़गढ़ से स्टार्ट हुई थी। और पल्स पोलियो अभियान के अंदर जो दवाई पिलाई जाती है वो है ओपीवी, ओरल पोलियो वैक्सीन। ये जो वैक्सीन विकसित की गई थी, अर्थात जो पोलियो का जो टीका बनाया गया था, पोलियो का टीका जिसे विकसित करने का श्रेय साल्क, वैज्ञानिक साल्क और वैज्ञानिक साविन को दिया जाता है। वैज्ञानिक साल्क और वैज्ञानिक साविन ने इस वैक्सीन का पहली बार आविष्कार किया था। तो वैक्सीन किसने बनाई थी? साल्क और साविन ने।
वैक्सीन का नाम क्या है? ओपीबी। ओपीबी इसे आईपीबी भी है बोलते हैं। आईपीबी इसलिए बोलते हैं क्योंकि I inactivated polio vaccine, inactivated निष्क्रिय वैक्सीन। तो एक निष्क्रिय वैक्सीन का उदाहरण है इनएक्टिवेटेड, या इसे निष्क्रिय वैक्सीन के नाम से जानते हैं। निष्क्रिय वैक्सीन दो होती हैं, एक वैक्सीन होती है सक्रिय और एक वैक्सीन होती है निष्क्रिय। निष्क्रिय वैक्सीन वो होती है जिसमें बनी बनाई एंटीबॉडी शरीर के अंदर डाली जाती है। इसका असर कम समय के लिए होता है लेकिन तुरंत होता है। और जो शरीर के अंदर सूक्ष्म जीव को प्रवेश करवाने के बाद जो वैक्सीन तैयार की जाती है उसे बोलते हैं सक्रिय वैक्सीन। तो कोई भी रोग कारक होता है, उस रोग कारक को जब शरीर के अंदर इंजेक्ट करवा देते हैं तो शरीर के अंदर उसके प्रति बनने वाली जो प्रोटीन्स होती है उसे बोलेंगे सक्रिय वैक्सीन, और जिसमें बनी बनाई एंटीबॉडी दी जाती है उसे क्या कहेंगे? निष्क्रिय। तो ये जो आईपीबी है इनएक्टिवेटेड पोलियो वैक्सीन, ये निष्क्रिय वैक्सीन का उदाहरण है। वैक्सीन का आविष्कार किया था साल्क और साबिन के द्वारा। मुख्य प्रभावित जो अंग है वो तंत्रिका तंत्र और पेशी। इसके फैलने का माध्यम होता है दूसरे जल और भोजन। इसका बैक्टीरिया, इसके वायरस का नाम है पकोरमा वायरस या एंटीरो वायरस, एंटीरो वायरस भी बोलते हैं, एंटीरो वायरस, एंटीरो वायरस, पोलियो वायरस। रोग का नाम polio, polio myelitis. Pulse polio अभियान की जो शुरुआत हुई वो दिसंबर उन्नीस सौ पचानवे में राजस्थान के अंदर ये चित्तौड़गढ़ से स्टार्ट हुआ था, जिसमें दो बूंद जिंदगी के रूप में ये ओपीवी पिलाई जाती है, अर्थात ओरल पोलियो वैक्सीन। ये मैंने जो तीन रोग लिखे हैं, ये बड़ी माता, स्मॉल पॉक्स, ये नारू या बाला और पोलियो। बड़ी माता के रोग को इंडिया से 1977 में ही उन्मूलन घोषित किया जा चुका है, जबकि डब्ल्यू एच ओ के द्वारा 1980 में इसे उन्मूलन रोगों की कैटेगरी में रखा था। तो सबसे पहले उन्मूलन रोगों की कैटेगरी में जाने वाला जो रोग है वो है बड़ी माता। यह डब्ल्यू एच ओ के द्वारा 1980 में उन्मूलन रोग घोषित किया जा चुका है, जबकि इस बड़ी माता का 1977 के बाद इंडिया से पूरी तरह उन्मूलन हो चुका है, अर्थात 1977 के बाद इसका कोई रोगी नहीं मिला। नारू या बाला रोग जो ड्रैकनकुलस मेडिएंसिस नाम के हेलमिंथ के कारण होने वाला रोग है, हेलमिंथ की वजह से होता है, इसे सन 2000 में उन्मूलन रोग घोषित किया जा चुका है। तो सन 2000 में उन्मूलन रोगों की कैटेगरी में रखा गया था नारू या बाला रोग को, और ये जो पोलियो रोग है इसे हाल ही में उन्मूलन रोगों की कैटेगरी में रखा गया है। ये सन 2014 के अंदर उन्मूलन रोगों की कैटेगरी में रख दिया गया है। इसके कोई रोगी अब नहीं मिलते हैं।
आगे है टिटनेस। टिटनेस बैक्टीरिया की वजह से होने वाला रोग है। अपन अभी देखा है कि ज़्यादातर उन रोगों को हाईलाइट कर रहे हैं जो पिछले पेपरों में ऑप्शंस के रूप में आए थे, क्योंकि जब प्रश्न आता है तो प्रश्न में जो एक प्रश्न के अंदर चार ऑप्शंस हैं, उन चारों ऑप्शंस में से आंसर तो एक होता है, लेकिन तीन के बारे में भी हमें पता होना चाहिए। मान लीजिए कि आपको तीन ऑप्शंस के बारे में पता है तो इसका अर्थ निकलता है कि हमारे चार क्वेश्चंस तैयार हो गए, और यदि चारों क्वेश्चंस को हमने अच्छे से समझ रखा है तो गलत होने की संभावना होती नहीं है। टिटनेस, टिटनेस जो रोग है इसे बोलते हैं लॉकजो। लॉकजो, लॉकजो इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें जबड़ा बंद होता है। ये जबड़े की जो पेशी होती है, जबड़े की पेशियों को मुख्यतः प्रभावित करता है, इसलिए टिटनेस को लॉकजो कहते हैं। या यूँ कहें कि जब किसी के अंदर क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी इस बैक्टीरिया का इन्फेक्शन होता है या कटे फटे स्थानों से शरीर के अंदर बैक्टीरिया प्रवेश कर जाता है तो पेशियों के अंदर ऐंठन होने लगती है, जकड़न होती है, जिससे शरीर में खिंचाव होता है। खिंचाव होने की वजह से शरीर धनुष की तरह तन जाता है, इसी कारण इसे धनुषाकार रोग भी कहा जाता है। तो धनुषाकार जो शरीर तनता है या खिंचावट उत्पन्न होती है धनुष के रूप में, धनुष के रूप में शरीर में टेढ़ापन हो जाता है, ओपिस्थोटोनस, लेट्रोटोनस होते हैं, पेशियों में खींचन होती है या ऐंठन होने लग जाती है, तो इस रोग को बोलेंगे टिटनेस। इसके बैक्टीरिया का नाम है क्लोस्ट्रीडियम टेटेनी। तो क्लोस्ट्रीडियम टेटेनी लॉकजो कहलाता है। इससे की वजह से धनुष के जैसा शरीर तन जाता है। फैलने का कारण क्या है? रोग कारक क्लोस्ट्रीडियम टेटेनी कहाँ से जाता है? कटे फटे स्थानों पर शरीर के अंदर कोई घाव है या लोहे वगैरह की चोट लग जाती है जिस पर जंग लगी होती है, वहाँ से बैक्टीरिया का प्रवेश हो सकता है। मुख्य प्रभावित अंग क्या है? पेशी। शरीर में पेशी टोटल कितनी बताई? छः सौ उनतालीस पेशी होती हैं, जिनमें से मुख्यतया इस रोग के अंदर जबड़े की पेशी और मेरुरज्जु अर्थात यूँ कहें कि रीढ़ की हड्डी की जो पेशी होती हैं वो प्रभावित होती हैं। इसके बचाव करने के लिए डीपीटी का टीका लगाया जाता है। डीपीटी का टीका, डीपीटी का जो टीका है इसे ट्रिपल एंटीजन भी कहा जाता है। ट्रिपल एंटीजन, तो ट्रिपल एंटीजन के नाम से प्रश्न पहले फर्स्ट ईयर जैसे पेपरों में भी पूछ लिया गया था कि ट्रिपल एंटीजन कौन से वैक्सीन को कहा जाता है, तो इस डीपीटी ट्रिपल एंटीजन, क्योंकि ये तीन जीवाणु जनित रोगों पर प्रभावी होता है, इसमें तीन रोगों के लिए लगाया जाता है। डी, डी का मतलब डिप्थीरिया, डी का मतलब क्या है? डिप्थीरिया। डिप्थीरिया को अपन ने अभी दम घोंटू रोग के नाम से भी लिखा था। ये बैक्टीरिया की वजह से होने वाला रोग जो कोरिनोबैक्टीरियम डिप्थीरिया की वजह से होता है, जिसमें सांस लेने में तकलीफ होती है, जिससे सफोकेशन होता है, सफोकेशन घुटन होती है। दूसरा है पी, पी का मतलब है यहाँ पर पर्ट्यूसिस।
पर्ट्यूसिस। पर्ट्यूसिस, पर्ट्यूसिस को अपन कुकर खांसी के नाम से भी जानते हैं। ये कुकर खांसी है, इससे कुकर खांसी को 100 डेज 100 दिन की खांसी भी कहा जाता है, क्योंकि इसका इन्फेक्शन यदि किसी में हो जाए तो इसका इन्फेक्शन लगभग 100 दिन तक चलता है, इसलिए इसे 100 डेज कफिंग या 100 दिन की खांसी कहते हैं। इसके लिए भी यही टीका काम आता है, अर्थात डीपीटी। और तीसरा है टी यानी टिटनेस। तो कौन सा टीका है जो पर्ट्यूसिस, कुकर खांसी, डिप्थीरिया, टेटनस तीनों पर ही कारगर है? तो डीपीटी का टीका। या डीपीटी का टीका कौन से रोगों से बचाव के लिए लगाया जाता है? तो डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस और टेटनस। इसके अलावा एटीएस, एटीएस का टीका भी लगाया जाता है, एटीएस का इंजेक्शन लगाते हैं। एटीएस का जो इंजेक्शन है या टीका है, ये भी एक निष्क्रिय वैक्सीन का उदाहरण है, जिसका पूरा नाम होता है anti tetanus serum, anti tetanus serum, anti tetanus serum. तो एंटी टेटनस सीरम या इसे टीटी भी बोलते हैं, टेटनस टॉक्सोइड। तो टेटनस टॉक्सोइड कहें या एंटी टेटनस सीरम कहें, इनके ये सारे के सारे किसके बचाव के लिए लगाते हैं? टेटनस। तो टेटनस में मुख्य प्रभावित अंग क्या हुए? पेशी। बैक्टीरिया का नाम क्या है? क्लोस्ट्रीडियम टेटेनी। कहाँ से प्रवेश करता है? शरीर के अंदर कटे फटे स्थानों से प्रवेश करेगा। बचाव के लिए किसका टीका लगाते हैं? एटीएस या टीटी, टेटनस टॉक्सोइड। एटीएस का पूरा नाम क्या है? Anti tetanus serum. DPT का टीका, डीपीटी के टीके को किस नाम से जाना जाता है? Triple antigen. Triple antigen इसलिए कहते हैं क्योंकि ये तीन बैक्टीरिया पर प्रभावी होता है, इसीलिए इसे ट्रिपल एंटीजन कहेंगे। और बैक्टीरिया हैं डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस का और टेटनस का। एक क्वेश्चन जो अपन ने लास्ट बार देखा, संक्रामक रोग हैजा होने का कारण क्या है? तो इसका आंसर मिल गया था विब्रियो कोलेरी, हैजा। आगे जो क्वेश्चन आपके लिए आया REET के एग्जाम में लास्ट बार REET 2017 में क्वेश्चन था, डॉट्स किसका लघु स्वरूप है, यानी डॉट्स का पूरा नाम क्या है। यानी डॉट्स का पूरा नाम अभी अपन ने जब ट्यूबरकुलोसिस की बातें की थी तो ट्यूबरकुलोसिस के अंदर माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस से होने वाला रोग होता है। टीबी के अंदर मोंटेक्स टेस्ट किया था, जांच की थी मोंटेक्स टेस्ट के द्वारा, और उपचार के लिए दो चीज़ें अपन ने याद रखने के लिए बोला, एक बीसीजी का टीका बेसिलस कामेट ग्यूरिन, और दूसरा जो बोला था वो था DOTS therapy. DOTS direct observation, direct observation प्रत्यक्ष, डायरेक्ट यानी प्रत्यक्ष, ऑब्जर्वेशन प्रेक्षित, थेरेपी या ट्रीटमेंट उपचार, शॉर्ट कोर्स, शॉर्ट कोर्स लघु पथ, यानी कि डायरेक्ट, डी का मतलब डायरेक्ट हो गया, डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन प्रेक्षित हो गया, ट्रीटमेंट उपचार, शॉर्ट और कोर्स। ये डब्ल्यू एच ओ के द्वारा चलाया गया था, तो अपना आंसर हो गया पहला ही हो गया, direct observation therapy short course. यहाँ से आगे की बातें फिर कंटिन्यू करेंगे। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।